चलिए वेरी वेरी गुड इवनिंग। आ, कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं सर मेरी आज फर्स्ट क्लास है, आ, तो मैं आप सभी को बता दूं जो फर्स्ट क्लास है आज आपका, तो जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनको स्टार्टिंग से क्लास देखनी चाहिए। आपको सबसे पहले बेसिक वाली क्लास देखनी चाहिए, उसके बाद फिर आप, आ, residential status बीच में गैप कर सकते हो और सीधा house property देख सकते हो। लेकिन देखना तो सारा ही है, तो मैं सजेस्ट करूंगा सीक्वेंस से ही देखिए तो ज़्यादा बेटर है। House property आप रिकॉर्डेड करिए, वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि लाइव क्लास में ऑलमोस्ट काफ़ी कॉन्सेप्ट हो चुका है इनकम फ्रॉम house property में। और जो स्टूडेंट, अ, रिकॉर्डिंग देख के या जैसे भी आए हैं सारी चीज़ें, तो उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो हम बात करते हैं sir income from house property. Income from house property में चार्जेबिलिटी का सेक्शन देखा हमने, इसके अंदर एनुअल वैल्यू देखा। एनुअल वैल्यू क्या कहता है सर? एनुअल वैल्यू का मतलब होता है अगर म्युनिसिपल वैल्यू फेयर रेंट में से हायर, स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर, और जीएबी और इसके बाद आ जाता है एक्सपेक्टेड रेंट और जीएबी निकल जाता है, एनएवी माइनस कर देते हैं। इसके बाद डिफरेंट डिफरेंट हमने सिचुएशन देख लिए। उसके बाद एक हमने डिडक्शन देखा जो कि क्या था 24A का, उसमें कितना डिडक्शन मिलता था, 30% का डिडक्शन मिलता था। इसके बाद हमने देखा 24B का, 24B किसका कह रहा था, इंटरेस्ट का। इंटरेस्ट आपका डिडक्शन मिल सकता है अगर आपका let out है तब तो भैया लिमिट है ही नहीं, लेकिन अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो वहां लिमिट है, और लिमिट कितना है मैक्सिमम 2 लाख रुपए, लेकिन रिपेयर के केस में कितना है 30,000 रुपए। और ये भी आपको न्यू रिजिम में नहीं मिलेगा, ये किस में मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ ओल्ड रिजिम के अंदर मिलेगा। ये हमने लास्ट क्लास तक देखा था। और आज हमें करना है pre-construction पीरियड इंटरेस्ट का, पीसीपी जिसे बोलते हैं। आज सारा टाइम इसी में निकल जाएगा हमारा पीसीपी में। लास्ट क्लास में हमने इससे आगे देखा था ना, आ, चलिए समझिएगा, पहले एक वर्ड आता है pre construction period. Pre construction period होता क्या है ये pre-construction पीरियड?
मान लीजिए एक मैं समय कह लो, टाइम कह लो, मैं बना देता हूँ यहाँ पे। ये डेट है सपोज एक चार दो हज़ार दो हज़ार बीस, ठीक है, एक चार दो हज़ार बीस, और इस दिन मैंने एक सिर्फ खाली लैंड खरीदा। और मुझे सभी स्टूडेंट ना कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिएगा, क्योंकि कमेंट में नहीं देंगे समझ में ही नहीं आएगा आपको। मैंने एक खाली लैंड खरीदा और इस लैंड को खरीदने के लिए मैंने एक लोन लिया, लोन लिया, दस परसेंट इंटरेस्ट था या बारह परसेंट मान लेते हैं इंटरेस्ट था, और मैंने सपोज करो दस लाख रुपए का एक लोन लिया। तो मुझे बताओ कि ये वाला साल मेरा जो एंड होगा वो कब हो जाएगा? इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस। जब मेरा ये साल एंड हुआ होगा तो इस पूरे साल जो हमने काम किया है, इस पूरे साल की बात कर रहा हूँ, लोन मैंने कब लिया? एक चार को लिया। तो बताओ सबसे पहले इस लोन के ऊपर जो बारह परसेंट है एक लाख पे बारह हजार रुपए, या मैं एक लाख की जगह दस लाख कर देता हूँ, यानी एक लाख बीस हजार रुपए का ब्याज मैंने बैंक वाले को पेड किया होगा या नहीं किया होगा, मुझे ये बताइए। मैंने बैंक वाले को पेड किया होगा या नहीं, हाँ या ना में कमेंट में जवाब दीजिए कि एक साल तो मैंने लोन लेके क्या खरीदा, सिर्फ और सिर्फ जमीन खरीदा, तो क्या मैंने पेड किया होगा या नहीं किया होगा? यस, किया होगा, मैंने किया होगा। सभी बच्चों को समझ आ रहा है कि हाँ सर मैंने किया होगा। अब बताइए, क्योंकि मुझे हर साल अपने income tax का रिटर्न भरना होता है या जीवन में एक बार भरना होता है? सिंपल सा क्वेश्चन, हर साल भरना होता है, ऐसा तो नहीं है कि भाई पाँच साल में भरेंगे या छह महीने में भर देंगे, हमें हर साल भरना होता है। जब हम हर साल भरते हैं तो मुझे एक बात, मुझे सिंपल सी बात जवाब दीजिएगा कि जब हर साल हमें income tax भरना है तो इस साल अगर मैं सरकार को बोलूँगा कि मेरा income from house property, I H P, income from house property की बात करूँगा, क्या मैं इस साल सरकार को इनकम फ्रॉम house property के नाम से टैक्स बना या नहीं बना वो रहने देते हैं, क्या मैं इसके नाम से कोई रिटर्न फाइल कर सकता हूँ या नहीं कर सकता?
इनकम फ्रॉम, मैं सरकार के पास जाता हूं और मैं बोल सकता हूं क्या मेरी इनकम फ्रॉम house property इस बार जीरो है? क्या मैं ये वर्डिक्ट सरकार के सामने बोल सकता हूं क्या? जवाब है सर नहीं, नहीं, नहीं बोल सकते। सर क्यों नहीं बोला जा सकता? क्योंकि सेक्शन 22 में कहता है कि घर होगा तभी आपका इनकम फ्रॉम house property माना जाएगा। बिल्कुल सभी बच्चों ने जवाब दे दिया कि नहीं बोला जा सकता। ठीक है सर, आइए, यानी मेरा यहां पे एक तरीके से हमें एक सेक्शन 24 बी क्या कहता है कि अगर आपने घर को, आपने घर को अपने लोन पे लिया है तो उसका जो भी इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट का आपको बेनिफिट मिलेगा, उस इंटरेस्ट का आपको बेनिफिट मिलेगा। किस सेक्शन के तहत मिल जाएगा? 24 बी। तो सर मैंने यहाँ पे ना इंटरेस्ट पेड किया होगा, इंटरेस्ट कितना पेड किया होगा? 1,20,000, और मैं इनकम फ्रॉम house property की इनकम दिखा ही नहीं सकता, तो ये मेरा लॉस हो गया, क्योंकि इसी में तो डिडक्शन दे सकते हैं। तो ये मेरा क्या हो गया? लॉस हो गया एक तरीके से, ये ब्याज का बेनिफिट मैं ले नहीं पाया, यही हुआ। अब आ जाते हैं, जैसे जैसे समय निकलता गया, अब टाइम निकलता गया, निकलता गया, निकलता गया, हमारा डेट जो नेक्स्ट आया, अगला दिन आया 1/4/2021 और फिर डेट आया 31/3/2022। जो ये वाला साल आया आपके सामने, ये सेकेंड ईयर स्टार्ट हो गया। लेकिन मैं लैंड की सिचुएशन बताऊं तो लैंड तो था, और लैंड के ऊपर मैंने जस्ट एक चार दीवार क्या करा, मैंने इसके ऊपर स्टैंड कर दिया, चार दीवार बाउंड्री टाइप का मैंने चारों तरफ से क्या करा है, डाल दिया है। अभी घर बनाया नहीं, सिर्फ बाउंड्री बाउंड्री डाला है। एक साल में मेरा इतना ही काम हो पाया है। अब ये लोन रीपेमेंट नहीं हुआ, लोन तो लोन है, ऐसा नहीं है लोन रीपेमेंट, अगर लोन में रीपेमेंट कर दूं तो समस्या खत्म है, लोन है। तो आप मुझे सबसे पहले तो ये बताइए, जो ये वाला पूरा साल आया है, नेक्स्ट ईयर जो आया है हमारा ये वाला साल, क्या इस साल मैं इंटरेस्ट दूंगा लोन पे? और इस साल भी मेरा इंटरेस्ट कितना जाएगा सर? इस साल भी इंटरेस्ट आपका जाएगा 1,20,000। समझ पा रहे हैं? इस साल भी मेरा इंटरेस्ट कितना जाएगा? 1,20,000 रुपए का ब्याज जाएगा। क्या इस साल मैं इनकम फ्रॉम house property के नाम से अपनी रिटर्न फाइल कर सकता हूं? क्या मैं, क्या इस साल मैं इनकम फ्रॉम house property के नाम से क्या मैं अपनी रिटर्न फाइल कर पाऊंगा? हाँ या ना में बताइए फटाफट। नहीं कर सकते। सिद्धार्थ का आ गया, सभी बच्चों का जवाब आ रहा है, सभी बच्चे का, सभी का कहना है सर नहीं कर सकते। अगर मैं रीजन पूछूं तो आप वही अगेन, क्योंकि आपका जब तक घर नहीं बन जाता जब तक आप रिटर्न फाइल नहीं कर सकते। चलिए इसके बाद हुआ क्या, और धीरे धीरे हम बढ़ते गए और ये एक और साल के आ, आ गया जो आ जाएगा मेरा इकतीस तीन दो हज़ार तेईस आ जाएगा, यानी एक अप्रैल ले लेते हैं हम, एक चार दो हज़ार बाईस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस, ये वाला एक और साल आ गया। और इस साल मैं अपने घर की सिचुएशन बताऊं तो घर था हमारा और घर पे अब क्या हुआ, जो बाउंड्री था, बाउंड्री होने के साथ साथ अभी मकान रेडी नहीं हुआ, इसके ऊपर लेंटर के लिए, लेंटर जो डलना था उस लेंटर के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ अभी डाल दिया है, अभी लेंटर डला नहीं है पूरी तरीके से, मतलब अभी हम रह नहीं सकते, रहने लायक अभी है ही नहीं, अभी लेंटर डला नहीं है। क्या इस साल मेरा इंटरेस्ट जाएगा या नहीं जाएगा? जाएगा इंटरेस्ट, इस साल मेरा इंटरेस्ट जाएगा। अब इस साल इंटरेस्ट कितना होगा? अगेन एक लाख बीस हजार। क्या इस साल जब मेरा पूरा मकान बनके तैयार नहीं हुआ तो अगेन क्या मैं इस साल इनकम फ्रॉम house property के अंडर टैक्स भर पाऊंगा? तो आप सभी बच्चों का मेरे I am sure कि आप सभी बच्चे बोलेंगे जिन्होंने क्लास देखी कि सर नहीं भर पाएंगे, और बिल्कुल सही भी बोल रहे हो कि इस साल भी आप नहीं भर पाओगे, न्यू बैच नहीं भर पाओगे। चलिए सर, धीरे धीरे समय बीतता गया बीतता गया। अब ऐसा तो है नहीं कि ये घर नहीं बनेगा, घर डेफिनेटली बनेगा और घर बना के दिखाएंगे। आ जाइए, अब हमारा टाइम आ गया। इसके बाद एक अप्रैल आता है, एक चार दो हजार तेईस, ठीक है। और इसके बाद अब आ गया पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त, पंद्रह आठ दो हजार तेईस की बात कर लेते हैं, चौबीस नहीं दो हजार तेईस की बात कर लेते हैं जो आने वाला है। मैं पिछले साल का एक सिनेरियो ले लेता हूँ, टैक्स तो इसी का ही निकालेंगे। पंद्रह अगस्त 2023 को मेरा घर एकदम फर्स्ट क्लास बन के तैयार हो गया, जिसके अंदर रेडी टू हम रह सकते हैं, हमारा घर बन के तैयार हो गया। और ये वाला जो पूरा साल कहलाएगा ना, वो साल कहलाएगा इकतीस तीन दो हजार चौबीस, ये वाला पूरा साल। क्या इस साल मैंने इंटरेस्ट, इस साल मैंने अगर मैं बात करूं मेरा इंटरेस्ट होगा, अगेन इस साल का जो मेरा ब्याज होगा वो कितना होगा, एक लाख बीस हजार। अगेन इस साल का जो मेरा ब्याज होगा वो होगा एक लाख बीस हजार। यहां तक सभी को क्लियर है। अब मैं बोल पूछना चाहता हूं, क्या इस साल मैं इनकम फ्रॉम house property का टैक्स भरने जाऊंगा, आईएचपी, घर अभी किराए पे नहीं दिया, क्या क्या इस साल, जिस साल घर बन के तैयार है, क्या इस साल मैं गवर्नमेंट के पास इनकम फ्रॉम house property के नाम से अपनी रिटर्न फाइल कर सकता हूं या नहीं कर सकता?
इस साल मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता? अविनाश का जवाब आ गया यस कर सकते हैं, सना का जवाब आ गया, निधि का जवाब आ गया, समृद्ध का जवाब आ गया, सभी बच्चे कह रहे हैं सर कर सकते हैं। तो चलिए इस साल आपने बोला कर सकते हैं, तो मैं सीधा यहाँ पे एनएवी से स्टार्ट करूंगा और एनएवी बोलूंगा भैया मेरा जीरो है और माइनस सीधा करूंगा ट्वेंटी फोर बी और यहाँ पे मैं डिडक्शन ले लूंगा। अगर मैं ओल्ड रिजिम में हूं तो एक लाख बीस हजार मेरा माइनस में डिडक्शन में आ जाएगा, एक लाख बीस हजार मेरा माइनस में आ जाएगा। बच्चे कह रहे हैं नोटिफिकेशन नहीं आया, कभी कभी हो जाता है नोटिफिकेशन नहीं आता। तो <clears throat> आप सभी ने बोला सर इस बार आप income from house property zero आ गया, अगर नई रिज्यूम है तो तो भैया जीरो जाएगा, और ओल्ड रिज्यूम है तो एक बीस। मैं अभी ओल्ड की बात कर रहा हूँ, फेवर में मैं ओल्ड के रिज्यूम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने अभी एक लाख बीस हजार ये भर दिया। अब इस साल मुझे इस टैक्स का बेनिफिट जो मैं ये साल दिखा रहा हूं, बार बार जो मार्क कर रहा हूं मैं, आप मुझे बताइएगा, इस साल मैंने इस टैक्स का बेनिफिट ले लिया। अब मेरा ना इंटरेस्ट देखा जाए तो एक यहां भी मैंने इंटरेस्ट का पेमेंट किया है, एक मैंने यहां भी इंटरेस्ट का पेमेंट किया है, एक मैंने यहां भी इंटरेस्ट का पेमेंट किया है, और घर बन के कुछ मेरा यहां पे तैयार हुआ है। तो मैं टॉपिक करवा रहा हूं आपको Pre-construction पीरियड। अगर मैं साधारण, पहले मुझे ये बताओ कि मेरे इंटरेस्ट ऐसा कितना अमाउंट का इंटरेस्ट है जिसका बेनिफिट नहीं ले पाया मैं, ऐसे कितने अमाउंट का इंटरेस्ट है जिसका बेनिफिट नहीं ले पाया है, रीजन बीइंग मेरा घर नहीं बना था इस वजह से। तो कितने अमाउंट का इंटरेस्ट है जिसका बेनिफिट मैं नहीं ले पाया, फटाफट कमेंट में बताइए कितने अमाउंट का इंटरेस्ट है। तो 360 बच्चों ने बताया सर एक आप इसका नहीं ले पाओगे, ले पाए, और एक इसका नहीं ले पाए, एक इसका लेके नहीं आ पाए, तो 360 का। तो अब मैं सरकार से किस चीज की रिक्वेस्ट करूं कि जो मेरा पिछला तीन लाख साठ हजार मैंने ब्याज दिया है, आपके रूल की वजह से इसका बेनिफिट मुझे नहीं मिल पाया, तो प्लीज अब मुझे इसका बेनिफिट दे दीजिए, यही तो बोलूंगा मैं। तो इस वाले इंटरेस्ट जो आपने ये कैलकुलेट किया है ना, ये है आपका इंटरेस्ट, Pre-construction पीरियड का इंटरेस्ट है ये। और ये वाला जो इंटरेस्ट है ये है सी वाई, मतलब करंट ईयर के इंटरेस्ट है। तो पहले तो मैं इंटरेस्ट से समझा देता हूं, Pre-construction पीरियड का इंटरेस्ट कौन सा है, जिस साल का आपने बेनिफिट नहीं ले पाए थे उसको बोलते हैं Pre-construction पीरियड का, और जिस साल का बेनिफिट आप ले रहे हो वो तो करंट ईयर का हो गया, ठीक है। यानी अभी हमारी लड़ाई है सरकार से कि इसका बेनिफिट मुझे दो। क्वेश्चन में जब हम स्टूडेंट से बोलते हैं ना कि Pre-construction पीरियड निकालो, तो स्टूडेंट गलती क्या करता है, बिगेस्ट मिस्टेक, कि घर इस दिन तैयार हुआ, इससे पहले का सारा टाइम वो क्या मान लेता है, क्योंकि अगर मैं इंग्लिश वर्ड में जाऊं तो Pre-construction यानी कंस्ट्रक्शन से पहले का समय क्या है, Pre-construction period, simple word में। अगर मैं बात करूं लॉजिकली तो Pre-construction पीरियड अगर इतना है तो कितने हो गए, 12 महीने, 12 महीने 36 महीने और 36 और यहां पे 12, 42, और यहां पे भी अगस्त मान लेते हैं पूरा अगस्त हो गया, तो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त 7 महीने यहां पे हो गए, तो 42 और 7 महीने तो कितने हो गए 49। तो अगर मैं यहां पे इंटरेस्ट निकालूं 10 लाख पे, 10 लाख into forty nine divided by twelve into में आपका 12 डिवाइडेड बाय 100, तो पता है क्या इंटरेस्ट आएगा यहाँ पे,
माइनस फोर्टी थ्री
43 है। कहाँ पे?
बारह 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 प्लस सात
नहीं, 36 प्लस 7
फोर्टी
43 आ गया, 42 बोला था ना, अच्छा 36 आया, 43 आ गया। तो अगर आप 43 मंथ लेते हैं तो ब्याज क्या आता है, देखो 10 लाख, एक जीरो कम लगाए यहाँ, 10 लाख इंटू में 12% इंटू 43 डिवाइडेड बाय 12, तो ये आ गया हमारा 4,30,000। अगर आप Pre-construction पीरियड निकालते हो, जो लॉजिक बच्चे सोचते हैं स्टार्टिंग में कि अगर हम Pre-construction पीरियड निकालेंगे तो उसके हिसाब से तो भैया हमारा ब्याज जो हमें बेनिफिट नहीं मिल पाया वो तो 4.30 निकल रहा है, लेकिन Pre-construction पीरियड एक्चुअल पता है कितना है, एक तो ये है, एक ये है और एक ये है। कितने महीने हो गए, 36 महीने। अब देखो आप 10 लाख पे सीधा 36 महीने की कैलकुलेशन करो, 36 डिवाइडेड बाय 12 इंटू में 12 बटे में 12 बाय 100, ये आ जाएगा आपका 3,60,000। तो आप बताइए, मैं आपने बताया कि सर 3,60,000 का बेनिफिट नहीं ले पाए, तो इस तरीके से आ रहा है। तो Pre-construction पीरियड आपका यहाँ पे कितना है, तो Pre-construction पीरियड है यहाँ पे कितना, 36 मंथ, ना कि आपका 43 मंथ। कैसे सर ये कैसे? क्योंकि Pre-construction पीरियड का मतलब तो कंस्ट्रक्शन से पहले का पीरियड है, तो Pre-construction पीरियड का मतलब होता है जिस साल का बेनिफिट नहीं मिल पाए, जिस साल घर कंप्लीट होगा उस साल तो आप रिटर्न फाइल करोगे, उस साल का तो बेनिफिट मिल ही गया। आपका घर इस साल कंप्लीट हुआ, इस साल कभी भी कंप्लीट हुआ होगा, चाहे भले ही मान लो 31 मार्च को कंप्लीट हुआ होगा, रिटर्न फाइल करके इस साल का तो बेनिफिट ले लिया होगा। आपका लड़ाई किसका चलेगा, इस साल से जस्ट पहले का चलेगा। यानी जिस साल घर बनेगा उस साल के हमें कैलकुलेट नहीं करना है, उससे जस्ट बिफोर 31 मार्च से लेके जब से लोन स्टार्ट हुआ था उसके बीच का ड्यूरेशन जो होगा उसको बोला जाएगा क्या, Pre-construction तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट बताइए क्या आपको समझ में आया है Pre-construction पीरियड? नाम पे नहीं जाना, लॉजिकली जो है Pre-construction पीरियड क्या है। गवर्नमेंट से हमारी लड़ाई किस बात की चल रही थी कि भैया Pre-construction पीरियड का कुछ करो, इस बात की लड़ाई चल रही थी। गवर्नमेंट ने बोला ठीक है, हम इसका बेनिफिट हम एक साथ तो नहीं देंगे आपको, इसको पांच से डिवाइड कर दीजिए और पांच से डिवाइड करने के बाद जो अमाउंट होगा आने वाले पांच सालों तक इसका बेनिफिट ले लीजिए। इसका मतलब तीन लाख साठ हजार डिवाइडेड बाई फाइव, तो आपका बहत्तर हजार रुपए का बेनिफिट आप आने वाले पांच सालों तक ले लीजिए। तो जब मैं इस साल रिटर्न फाइल करने जाऊंगा तो एक बीसीए वाला तो मिलेगा ही, और जो पिछला मुझे बेनिफिट नहीं मिला था वो भी मैं जोड़ के इस बार बेनिफिट लूंगा। तो पिछला कितना बेनिफिट जोड़, जोड़ के लूंगा, तीन साठ नहीं लूंगा मैं, कितना बेनिफिट लूंगा मैं जोड़ के यहाँ पे बहत्तर हजार। लॉ ये कहता है कि जो आपका पीछे का बेनिफिट नहीं मिल पाया था उसको पांच से डिवाइड करके हर साल ले लीजिए, और कितने सालों तक ले सकते हैं, पांच साल। तो मुझे बायोलॉजिकल बताइए आप कि आपका पांच साल, एक तो ये हो गया तेईस चौबीस, चौबीस पच्चीस, पच्चीस छब्बीस, छब्बीस सत्ताईस, ऐसे चलता रहेगा हमारा। तो जब पांच साल खत्म हो जाएंगे, लोन पेंडिंग रहेगा मेरा, तो मैं इंटरेस्ट का बेनिफिट लूंगा, तो पांच साल के बाद कितने अमाउंट का मुझे बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि पांच सालों तक तो मुझे मिलने वाला है एक लाख बीस हजार और बहत्तर हजार रुपए जोड़ जोड़ के लूंगा, दैट इज वन नाइनटी टू का बेनिफिट लूंगा इंटरेस्ट का। लेकिन आफ्टर फाइव ईयर क्या मुझे इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, और मिलेगा तो कितने अमाउंट का मिलेगा after five year interest. Loan अभी रीपेड नहीं हुआ, लोन तो चल ही रहा है, तो आफ्टर फाइव ईयर बताइए कितने का बेनिफिट मिलेगा। आप बच्चा पूछा सर वाई डिवाइड फाइव, ये तो गवर्नमेंट ने रूल बना रखा है पांच साल में ही हम डिवाइड करेंगे, तो इसका कोई लॉजिक है नहीं। तो बताइए कितना मिलेगा आफ्टर फाइव ईयर, या इंटरेस्ट का बेनिफिट ही नहीं मिलेगा? एक लाख बीस हजार आफ्टर फाइव ईयर मिलेगा बेनिफिट आफ्टर फाइव ईयर। यहां तक आपको बात क्लियर है बिल्कुल कि Pre-construction पीरियड। अब मुझे बताइएगा कि अगर मैं लोन का रीपेमेंट कर दूं इस डेट पे, इस डेट पे लोन का रीपेमेंट कर दूं, तो एक तो यहां से यहां तक का ब्याज कौन सा होगा, करंट ईयर का, क्योंकि पूरा साल नहीं ले सकते ना, क्योंकि जब आप किस चीज का डिडक्शन ले रहे हो, इंटरेस्ट का। अगर आप इस दिन लोन का रीपेमेंट कर देते हो तो यहां से यहां तक का ही रहेगा सीधा। अभी कितने टाइम का ब्याज है, अभी ब्याज है सर यहां से यहां तक का। अगर लोन रीपेमेंट हो जाता है तो जितने टाइम का यूज किया है करंट ईयर के अंदर वो रहेगा, बाकी पीसीपी का पूरा बहत्तर हजार रुपए आपका आ जाएगा। पीसीपी का कितना आ जाएगा, सेवेंटी टू थाउजेंड। तो मैं एक बार आपसे चलो पूछ भी लेता हूं, इसी को कॉपी करके अगले पॉइंट पे मैं थोड़ा सा एग्जांपल चेंज करके फिर मैं पूछ लेता हूं आपसे, ताकि क्लियर ही हो जाए आपको। चलिए मैं नए एग्जाम्पल कुछ चीज़ें डेटा को डिलीट कर देता हूँ और उसके हिसाब से मैं आपसे पूछना चाहूँगा और इसका आंसर आप दीजिएगा। सब कुछ मिटा देते हैं, बस मुझे लाइन चाहिए। चलिए न्यू एग्जाम्पल है, आप बताना मुझे क्या होना चाहिए, तब पता चलेगा आप सही में समझ में आया नहीं आया। ये मान लो एक चार दो हज़ार बीस, ये इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस, ये एक चार दो हज़ार बी इक्कीस और ये इकतीस तीन दो हज़ार बाईस, ये एक चार दो हज़ार बाईस, ये इकतीस तीन दो हज़ार तेईस, ठीक है। एक साल ये हो गया हमारा। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट होके एक साल यहाँ हो गया मेरा, मान लेते मैं यहीं कट लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट होके एक साल मेरा यहाँ हो गया और यहाँ पे जो मेरा साल एंड होगा वो साल एंड होगा मान लेते हैं इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस। मेरा जो घर बन के तैयार हुआ वो हो गया इकतीस सात दो हज़ार तेईस में। घर जो है मेरा बन के तैयार हो गया। और जो मैंने लोन लिया था that is loan मैंने इस डेट पे लिया था बारह परसेंट के हिसाब से मैंने लिया था लोन, और लोन लिया था मैंने सपोज दस लाख रुपए का, ठीक है। और इसी डेट पे और मैंने जो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट लोन जो था मैंने लोन रीपे कर दिया। रीपे का मतलब भैया वापस कर दिया। कब वापस कर दिया? मैंने कर दिया तीस नौ या तीस ग्यारह कर दें, तीस नौ ही रहने देते हैं, तीस नौ दो हजार तेईस को। समझ में आया क्वेश्चन आपको? मैंने लोन वापसी कर दिया। घर बना किस दिन? इकतीस सात को। मैंने लोन थोड़े समय तक घर बनते ही मैंने क्या करा, सारा का सारा कर्जा चुका दिया। तो सबसे पहले मुझे, मुझे आप ये बताइए टाइम क्या होगा पीसीपी का? पीसीपी का टाइम क्या होगा? Pre-construction पीरियड का टाइम क्या होगा? टाइम बताइए आप। टाइम कितने महीने होंगे पीसीपी का? सभी बच्चे कमेंट में बता दीजिए टाइम क्या होगा पीसीपी का, कितने होंगे? तो सर पीसीपी जो होगा, एक ये क्योंकि बेनिफिट नहीं मिला, एक ये क्योंकि बेनिफिट नहीं मिला, और एक ये क्योंकि बेनिफिट नहीं मिला, और जो ये वाला साल है मेरा एक चार लिख देता हूँ, एक चार दो हज़ार तेईस, इस साल में घर बन के तैयार हो गया ये वाला साल। तो आपका कहना है सर ये थर्टी सिक्स मंथ, क्योंकि ये वाला जो साल है जो आप हाईलाइट कर रहे हो, जो ये वाला साल आप हाईलाइट कर रहे हो, इसमें तो घर आपका बन ही गया है, तो घर जो नहीं बना है that is आपका वो साल कौन सा है, इससे पीछे वाला साल सारा वो है जब घर नहीं बना था। तो यानी आपने सही जवाब दिया सर। पी पीसीपी होंगे कितने महीने का?
थर्टी सिक्स मंथ का आपका क्या आ जाएगा पीसीपी। अगर मैं पीसीपी का इंटरेस्ट कैलकुलेट करूँ तो कैसे करूँगा interest? Interest is equal to दस लाख का लोन इंटू में thirty six by twelve into में twelve by hundred. Twelve by hundred क्या है? रेट है, और जितने महीने होते हैं डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, तो ये आपका जवाब आ जाएगा थ्री सिक्सटी। और क्योंकि रूल के हिसाब से मैंने कहा कि पाँच से डिवाइड करना, तो एक साल का आ जाएगा बहत्तर हजार, जो कि जिस साल से हम इंटरेस्ट अपने रिटर्न फाइल करना चालू करेंगे उसी साल से आगे पाँच सालों तक हम इसको लेके चलेंगे। अब आपको मुझे बताना है कि करंट ईयर में हमने कितना इंटरेस्ट है, करंट ईयर का इंटरेस्ट बताना है आपको, करंट ईयर का क्या इंटरेस्ट होगा।
लोन पेमेंट
हाँ,
लोन पेमेंट तक या फिर पूरे साल?
अब करंट ईयर का इंटरेस्ट बताओ कि कितना इंटरेस्ट होगा जो मैं कैलकुलेट करूँगा, जितना मुझे बेनिफिट मिलेगा, जितना मैंने ब्याज पेमेंट किया होगा, मैं ये पूछ रहा हूँ, बताइए। साठ हजार कुछ बच्चे कह रहे हैं, चालीस हजार कुछ बच्चे कह रहे हैं, एक लाख बीस हजार। तो करंट ईयर का जो इंटरेस्ट होगा, सबसे पहले तो टाइम फैक्टर, जितने दिन मैं लोन रखूँगा उतने दिन का ही ब्याज दूँगा, सिंपल सा लॉजिक है, जितने दिन मैं लोन रखूँगा उतने दिन। तो मेरा अप्रैल में लोन था, क्या मेरे पास जुलाई में लोन था? बिल्कुल था। क्या मेरे पास सितंबर में लोन था? सितंबर तक था। क्या अक्टूबर में लोन था? नहीं। तो हम सिर्फ सितंबर तक ही देंगे। तो सितंबर तक देंगे तो दस लाख रुपए पे हम कितना, कितने महीने बनते हैं सितंबर तक? छह महीने। तो सिक्स बाई ट्वेल्व हो गए, और इंटू में क्या हो जाएगा हमारा ट्वेल्व बाई हंड्रेड, तो ये बन गया हमारा कितना साठ हजार। करंट ईयर का इंटरेस्ट क्या बन गया हमारा साठ हजार। तो इसका सही आंसर है भैया साठ हजार। कुछ बच्चे ने क्या करा, जो चालीस बता रहे होंगे वो यहाँ तक का निकाल लिया होगा। भैया घर बनने से मतलब नहीं है, कब तक आपका लोन था आपके पास, कब तक ब्याज दोगे, जितने दिन लोन रखोगे उतने दिन तक ब्याज दोगे। तो इसका क्या आंसर आ जाएगा साठ हजार। इस साल हम टोटल कितने इंटरेस्ट का डिडक्शन लेंगे? एक तो ये साठ हजार तो मिलेगा ही, और पिछले वाले का भी मिलेगा। पिछला कितना मिलेगा? तीन साठ मिलेगा या बहत्तर मिलेगा? पिछला कितना मिलेगा हमें? बहत्तर। यानी टोटल जो बेनिफिट मुझे इस साल मिलने वाला है साठ प्लस में पीसीपी का कितना सेवेंटी टू, that is one thirty two का आपको बेनिफिट मिलने वाला है, वन थर्टी टू। समझ में आया सबको आपको? ठीक है, तो यानी एक बात और क्लियर हो गया कि भैया जब लोन का रीपेमेंट हो जाएगा तो उसी के हिसाब से चलना है। ठीक है, सपोज करो मैं अगर लोन का रीपेमेंट यहीं कहीं बीच में कर देता, घर बनने से पहले ही कर देता, सपोज मैं यहाँ लोन का रीपेमेंट कर रहा हूँ, तो पीसीपी होता या नहीं होता? पीसीपी pre-construction पीरियड होता या नहीं होता?
छह महीने होंगे, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, पाँच महीने नहीं होंगे, सितंबर एंड में हुआ है। अब बताइए अगर मैं यहाँ लोन रीपेमेंट कर देता तो पीसीपी है क्या भैया? मुझे इंटरेस्ट का बेनिफिट नहीं दिया तुमने, वो पीसीपी है तो होता पीसीपी। क्या करंट ईयर का इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है यहाँ पे? नहीं होता। तो जितना टाइम यहाँ से यहाँ तक बनता उसको कैलकुलेट करके पाँच से डिवाइड करके हम करंट ईयर में उसका सिर्फ पीसीपी के नाम से बेनिफिट लेते, ना कि हम करंट ईयर का भी कुछ कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। तो सिंपल सा लॉजिक है सर, Pre-construction पीरियड का इंटरेस्ट वो इंटरेस्ट होता है जिस टाइम पे मेरा घर कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ था और उसका बेनिफिट नहीं मिला था। ये लाइन जरूर ऐड करिएगा, बेनिफिट नहीं मिला था। अगर मेरा घर अंडर कंस्ट्रक्शन था और उसका बेनिफिट मैं ले चुका हूँ तो वो पीसीपी का पार्ट नहीं है। जैसे कि ये घर अंडर कंस्ट्रक्शन ही है, बना कब है, बाद में बना है, लेकिन ये जो टेन्योर था यहाँ का बेनिफिट आप ले चुके हो रिटर्न फाइल कर करके, तो ये पीसीपी के अंदर ये वाला टेन्योर नहीं माना जाएगा। इससे जस्ट पहले वाला सारा टेन्योर क्या माना जाएगा, हमारा पीसीपी माना जाएगा। यहाँ तक हर एक स्टूडेंट को क्लियर है जो मैंने समझाया अभी तक, बता दीजिए फटाफट से, फिर हम एक क्वेश्चन देखेंगे उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। यहाँ तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है? चलिए मैं सवाल के आपको, ये रहा आपके सामने सवाल, मैं सिंपल सी बात है, मैं इसको थोड़ा इजी लैंग्वेज में लिखूँगा और आपसे कैलकुलेशन पूछूँगा। मैं क्वेश्चन में क्या कहता है, the assessee took a loan 66 lakh का 1/4/2020, यानी 1/4/2020 में लोन लिया, कितने का, 6 लाख रुपए का लोन। मैं डायग्राम बना देता हूं, करना आपको है। फ्रॉम बैंक ऑफ, किससे, from bank for construction of house piece of land on Delhi, Delhi में था। The loan was entire, loan was carried and interest 10% per annum, और ये लोन जो था 10% वाला लोन था। चलिए द कंस्ट्रक्शन इज कंप्लीटेड 15/6/2022, और जो कंस्ट्रक्शन चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया, और पंद्रह छः पंद्रह छः दो हजार बाईस में मेरा घर बनके हो गया जी तैयार, मेरा घर बनके हो गया तैयार। Okay, the entire loan is still outstanding, मतलब भैया लोन की रीपेमेंट नहीं हुआ। कंप्यूट इंटरेस्ट अलाउड एसएससी 24-25, तो 2022 था ये, असेसमेंट ईयर 24-25 है, इसका मतलब मुझे जो इंटरेस्ट कैलकुलेशन बताना है 1/4/2023 से लेके 31/3/2024 तक की सारी कैलकुलेशन बतानी है, ठीक है ना, सारी कैलकुलेशन बतानी है। अब घर मेरा इस टाइम बन चुका है, क्लियर। और जो ये साल, जिस साल घर बना है वो जो साल है वो साल कौन सा होगा सर, वो होगा 1/4/2022 से लेके और ये खत्म हुआ होगा मेरा 31/3/2000 बताओ तेईस, तेईस में।
ये खत्म हो चुका होगा। इस साल हमारा जो ये आपको मिल दिख रहा है ना, यहाँ से यहाँ पीरियड, इसमें घर बना था और इसमें मेरा घर बन के तैयार हो गया था और ये साल था। और मुझे जो इंटरेस्ट निकालना है जस्ट इसके एक अगले साल का बताना है हिसाब किताब सरकार को। तो सबसे पहले तो आपको निकालना होगा यहाँ पे पीसीपी। तो पीसीपी का टाइम फैक्टर क्या होगा? ये वाला जो साल है क्या ये पीसीपी के अंदर काउंट होगा, क्योंकि घर बीच में बना है। आपने जब इस साल घर बन ही गया है तो क्या इंटरेस्ट का बेनिफिट ले लिया होगा इस साल? तो क्या इस साल का कोई भी मंथ या कोई भी टाइम पीसीपी का पार्ट होगा? नहीं होगा। यानी इससे जस्ट बिफोर वाले सारे के सारे टाइम किसके होंगे? तो पीसीपी के टाइम में क्या कैलकुलेट होगा? बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस, यानी पीसीपी देखा जाए तो कितने महीने हुए? चौबीस महीने। तो अगर मैं पीसीपी निकालूं तो छह लाख इंटू में टेन बाय हंड्रेड इंटू में चौबीस बाय बारह, और इसका सॉल्व करता हूं, इंटू में वन बाय फाइव भी कर ही देता हूं, तो मुझे क्या मिल जाएगा? सीधा एक मंथ का मिल जाएगा। इंटू में टेन परसेंट डिवाइड बारह इंटू में चौबीस डिवाइडेड बाय पाँच, तो भैया ये चौबीस हजार आ गया। अब घर इस साल बन चुका है, इस साल तो घर बनने वाला कोई सवाल ही नहीं है, घर रेडी है। अब इस साल क्या मैं इंटरेस्ट, करंट ईयर का इंटरेस्ट होगा या नहीं होगा? इस साल करंट ईयर का इंटरेस्ट होगा या नहीं होगा? कमेंट में बता दीजिए, इस साल इंटरेस्ट करंट ईयर का होगा या नहीं होगा? घर पहले बन चुका है तो इस साल क्या इंटरेस्ट निकलेगा करंट ईयर का? सर घर बनने से करंट ईयर का इंटरेस्ट नहीं निकलता, लोन बाकी है या नहीं है उससे निकलता है। तो लोन क्या बाकी है? यस, क्वेश्चन में बोल रहा है स्टिल आउटस्टैंडिंग, तो इस साल का जो इंटरेस्ट निकलेगा वो पूरे साल का निकलेगा, that is आपका छह लाख के ऊपर सीधा सीधा दस परसेंट निकालेंगे, that is आपका हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड का क्या हो गया हमारा इंटरेस्ट। अगर टोटल डिडक्शन की बात करें, बोला भैया कितना तुम्हें डिडक्शन मिलेगा, कितना मिलेगा डिडक्शन, तो डिडक्शन मिलेगा आपको कितना सर, साठ हजार और प्लस में चौबीस हजार, that is आपको एटी फोर थाउजेंड रुपीज का डिडक्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अगर आप किसी के पास किताब हो तो किताब में चेक करिए, आपके किताब का इलिस्ट्रेशन 5.18 है, जिनके पास किताब है चेक कर लीजिए आंसर 5.8 में। ये हमारे इसका आंसर है, आंसर दे रखा होगा सोल्यूशन बकायदा पूरा। 84 मिला, क्या आंसर है 84, समझ में आया कैसे? और मैं पूरे house property की बात करूं ना, जो सबसे टफ सेक्शन है उसके अंदर यही है।
और स्टूडेंट मैं भी समझा रहा हूं इसको, आप कोशिश करिएगा एक बार नहीं दो बार देख लीजिए और अच्छे से अपने अकॉर्डिंग नोट्स कर लीजिए, इसका मतलब ये बताया था, इसका मतलब ये बताया था। एग्जाम टाइम पे जब रिवीजन पे बैठते हैं ना तो बच्चे को ये वाली बात तो पता होती है, म्युनिसिपल वैल्यू और एफआर में से हायर और स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर, एक्सपेक्टेड रेंट यहां से निकल गया, जीएवी और एनएवी 30% माइनस कर देते हैं। जब इंटरेस्ट का टाइम आता है तो वहां बच्चा सोचता है इसको बाद में रिवीजन करूंगा, यानी इंटरेस्ट के टाइम पे ही बच्चा सोच लेता है यार इसके अंदर बस इंटरेस्ट वाला पॉइंट रह गया, बाकी तो आता है। अगर इंटरेस्ट नहीं आता तो बाकी आके भी कोई फायदा नहीं है, क्योंकि income tax के अंदर पूरा सवाल सही तो नंबर पूरे, अगर सवाल आपका पूरा सही नहीं है तो बहुत कम चांसेस है आपको मार्क्स मिलेंगे वहां पे। क्लियर?
चौबीस हज़ार है चौबीस।